वैलेंटाइन डे मनाना नील और ऐश्वर्या को पड़ा महंगा। लोग कर रहे हैं कमेंट्स, आखिर फैंस क्यों भड़के नील और ऐश्वर्या पर। हेलो, आप देख रहे हैं First India Telly, मैं हूं रजनी। बिग बॉस 17 फेम neil bhatt और aishwarya sharma जब बिग बॉस के घर में थे तभी भी काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में थे। जिस तरह से एक दूसरे पर दोनों प्यार लुटाते थे और एक दूसरे के साथ दोनों झगड़ते थे, काफ़ी ज़्यादा हावी होती नजर आती थी ऐश्वर्या। घर के अंदर भी जब ऐश्वर्या थी उन्हें काफ़ी ज़्यादा हेट करते थे लोग, उन्हें काफ़ी ज़्यादा Troll करते थे सिर्फ और सिर्फ उनके अग्रेसिव नेचर को लेकर, जिस तरह से वो neil bhatt के साथ बिहेव करती थी। अब बाहर आने के बाद भी दोनों आए दिन अपना रील डालते रहते हैं, फैंस के साथ शेयर करते रहते हैं। और यहाँ पर देखा जा रहा है कि दोनों वैलेंटाइंस डे जम्मू कश्मीर की वादियों में मना रहे हैं और एक दूसरे पर भरपूर प्यार भी लुटा रहे हैं। पहले इन्होंने मुंबई के जुहू बीच पर एक फ़ोटो शूट कराया, वैलेंटाइन डे मनाया, उसके बाद जम्मू कश्मीर पहुंच गए, वहां से एक से बढ़कर एक रील भी पोस्ट कर रहे हैं। लेकिन इन दोनों को देखकर लोग काफ़ी ज़्यादा भड़कते नजर आ रहे हैं। जी हाँ, इनके इस वैलेंटाइंस डे स्पेशल पर इन्हें Troll कर रहे हैं लोग। aishwarya sharma को काफ़ी खरी खोटी सुना रहे हैं लोग और कह रहे हैं कि देखो किस तरह से चुड़ैल नाच रही है। तो चलिए आपको दिखाते हैं क्या कुछ कहा है ट्रोलर्स ने ऐश्वर्या और neil bhatt को। एक यूजर ने लिखा, प्यार का दिखावा ये नाटक कर रहे हो। दूसरे यूजर ने लिखा, worst contestant of BB vamp Aishwarya Lallu Neil. तो ये एक और यूजर ने लिखा, बूढ़ी हो गई है ये सब नाटक था। तो एक और यूजर ने लिखा, ये दोनों शायद ऐसे ही रील बनाकर फेमस होना चाहते हैं क्योंकि इन दोनों के पास कोई काम जो नहीं है। तो इस तरह से लोग इनके काम को लेकर भी टोंट कर रहे हैं, इनके नेचर को लेकर भी टोंट कर रहे हैं। तो कई लोगों का मानना है कि ये जो भी कर रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ दिखावा है। जिस तरह से aishwarya sharma bigg boss के हाउस में झगड़े करती नजर आती थी, neil bhatt को भी काफ़ी ज़्यादा कुछ कह देती थी, उसके बाद उनका जो इमेज है वो बाहर काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गया है। और यही वजह है कि aishwarya sharma कुछ भी करती हैं लोग उन्हें Troll कर देते हैं। अब देखिए ना, वैलेंटाइंस डे पर दोनों कपल पहुंचे जम्मू कश्मीर सेलिब्रेट करने के लिए और वहां से अपने फैंस के साथ रील और वीडियो शेयर की, लेकिन इस पर भी उन्हें लोगों ने Troll कर दिया। वेल, इस पर आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।